आपको मालूम है ये डबल रिफाइंड टिपल रिफाइंड चक्कर क्या है तेल जो होता है ना जो तेल मिल से निकाला जाता है जैसे तिल जैसे सरसों जैसे नारियल जैसे मुंफली आपने दे दी किसी तेल मिल वाले को उसमें पीस के तेल निकाल दिया ये है शुद्ध तेल ये खाओ तो फिर बाकी तेल क्या है बाकी में समय मिलावट वो मिलावट पता है क्या है तेल को जब रिफाइन करते हैं तो तेल की चिकनाई निकालते हैं और जब तेल की चिकनाई निकल जाती है तो तेल पानी हो जाता है और तेल की जब एक बार चिकनाई निकाली जाती है तो उसको करते है रिफाइनिंग और फॉइल जब दो बार चिकनाई निकालते है तो डबल रिफाइनिग और तीन बार निकाल लिया तो ट्रिपल रिफाइनिग तो बचा क्या उसमें पानी है वो तो आप चिकनाई से घबराने लगे आज कर हाँ और डॉक्टरों ने डरा दिया कॉलस्ट्रॉल बढ़ जाएगा जी चिकनाई मत खाना मैं आपको तो कहने आया हूँ ये कि चिकनाई खाना देख के खाना कौन सी खाने लाइक है कौन सी खाने लाइक नहीं है चिकनाई दुनिया में दो तरह की है एक अच्छी और एक बुरी बुरी चिकनाई कभी मत खाओ और अच्छी चिकनाई जरूर खाओ जो अच्छी चिकनाई होती है वो शरीर में बढ़ाती है High Density Lipoprotein HBL यह अच्छी चिकनाई और जो बुरी चिकनाई है वो बढ़ाती है LDL Low Density Lipoprotein तो वो चिकनाई कभी मत खाओ जिससे LDL बढ़े वो खतरनाक है और वो चिकनाई जरूर खाओ जिससे HDL बढ़े क्योंकि उसकी जरूरत है यह जो अच्छी चिकनाई आप में ही खाओगे तो क्या होगा वो भी बताते है आपका शरीर चूसे हुए आम के जैसा हो जाए आम चूसने के बाद कैसा दिखता है ऐसा हो जाएगा चिकनाई तो खाओ नहीं तो शरीर की चमक चली जाएगे यह जो चहरा चमकता है ना हमारा यह चिकनाई के कारण अगर चिकनाई में यह शरीर में है तो पिल पिला हो जाएगा देखने में अच्छे ही नहीं लगेगा तो चिकनाई तो खाओ अच्छी वाली अब आप पूछोगी अच्छी चिकनाई कहां मिलती है उसको मिल में डाला, मशीन में सीधे तेल लिखला, कुछ मिलाया नहीं, कुछ किया नहीं, वो तेल शुद्ध, वो खाओ, जिन्दकी पर खाओ, कोई तकलिफ नहीं आने वरे, क्योंकि शुद्ध तेल से HDL बढ़ता है, और वो हमें चाहिए, अशुद्ध तेल मत खाओ, अब शुद्ध तेल कौन सा, रिफाइन तेल, डबल रिफाइन तेल, ट्रिपल रिफाइन तेल, डालडा, सबसे खतरना का शुद्ध तेल है, डालडा, वेजिटेबल आईल है, तो वेजिटेबल आईल मत खाओ, रिफाइन तेल मत खाओ, डालडा मगरा मत खाओ, ये तेल से जि किसी को लगता नारियल का तेल अच्छा तो नारियल का फाओ, तिल का किसी को सूट करे तिल का फाओ, मुंफली का करे मुंफली का फाओ, वैसे आप जहां रहते हो, यहां के लिए नारियल तेली अच्छा, जब आप राजिस्थान जाओगे, तो वहां के लिए सरसों का तेल जब आप जम्मु कश्मी जाओगे वहां के लिए तिल का तेल बहुत अच्छा है पहाड में रहें तो तिल का तेल मैदान में रहें तो सरसौाधी का तेल और समुद्र के किनारे रहें तो नारियम का तेल शुद्ध खाओ कभी तकलीफ नहीं आए और जिन दिन में वाढ़ का कभी कोई रोग नहीं आएगा शुद तेल की इतनी ताकत अब वाध के अस्ती रोग है अस्ती शरीर में गुटो का दर्द, कमर का दर्द कंदे का दर्द, जोडो का दर्द ऐसे अस्ती रोग है ये सब रोगों से बच जाओगे शुद्ध तेल को अब कहा से आएगा मदुरही में ढूडो कोई तेल मिल है क्या नहीं है तो लगा लो बहुत सस्ते में मशीन आती है आज क्या जो गुजराद वाले भाईब है न राज़ कोट में मैंने देखा शुद्ध तेल लिकालने के मशीन पचास हजार एक है और वो इतनी छोटी है कि दस फिट लंबा कमरा दस फिट चोड़ा कमरा उटने में लग जाती है और सब तरह के तेल एकी मशीन से निकलाते है नारियल का भी निकलता है सरसों का भी निकलता है तेरी का भी निकलता है मुफली का भी उसी मशीन से निकलता है तो पचास हजार के मशीन का ओडर दे दो यहां लग लादो क्या मुश्किल है अपनी अपनी नारियल लेके जाओ तेल लिकलवा के लाओ मुफली लेके जाओ तेल लिकलवा के लाओ